बाचिछ में आपको क्याendi Haloo Friends, Last lecture में आपने देखा था Bridge balance concept नौब यह numerical चाल हुआ ता वीडियो कट हों गें, narrower किए इस question में आपको क्या find करना है Grab Trash तो सब में पहले आपको चेक करना होगा कि बिरीज बैनेस है या नहीं है झाल चेक कीजिए बिरिजबैनेस है या नहीं इस इस ऑपोजिट आंगे जो रेजिस्तन से इनका प्रड़क्ष कहा होना चाहिए इकोल होना चाहिए जैसे 12, 6 into 2, 12, 3 into 4, 12, okay, so 12, 12 आ रहा है, मतलब bridge balance यह, right, bridge is balance, right, bridge is balance, right, now, जब bridge balance रहेंगा, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, bridge में का resistance निगलेट कर सकते हैं, right, now, bridge में का resistance अगर मैं निगलेट करूँगा, तो अभी आप बता सकते हो, R, E, B, क्या रहेगा, बता ये, R, E, B, क्या होगा र, E, B, equals to, बता ये, 3 plus 2, 5, इन प्यारल भी, मैं आइसा हिएंगा, 3 plus 2, इन प्यारल भी, 6 plus 4, 10, 6 plus 4, okay, मतलब 5 इन प्यारल भी, 10, right, now, दूर रजिस्टर प्यारल में कनेक्टे, तो मैं आपको बताया था, क्या हैगा फर्मुला, R1, R2, divided by R1 plus R2, right, मतलब या हैगा, 5 into 10, 10 divided by 5 plus A, okay, so answer आजाएगा, 10 divided by 3, ठीके, answer आजाएगा, 10 divided by 3, ओहो, okay, 10 divided by 3, ओहो, right, ये ता 3, right, so, ब्रीज पैनेस में आपको कर सकते हो, ब्रीज में का रजिस्टर निग्रेट कर सकते, right, now, और एक निमरेकल देखिए, ये निमरेकल, now, A वाला जो हे, ये सर्कित, इसमें ब्रीज है या नहीं है, okay, so, अच्छे से अगर आपसौर करोगे अपलोग, तो ये क्या है, ब्रीज है, right, इसको मैं उस फॉर्म में भी ड्रा कर सकता हूँ, right, इस ब्रीज को मैं उस फॉर्म में ड्रा कर सकता हूँ, okay, so, ये ब्रीज है, right, ब्रीज है, right, okay, now, ब्रीज प्र सेयों प्रीज वैलेंस भी है अपको आर ये जाफ साथ करना है आधी सब्धिक अब रूद केया क्या बाइल किया बिजज बैलेस इसको निगलेट कर सकते हैं नो बीच वाला आर्म आकर हम लोग निगलेट करेंगे तो अभी आर्म यह पीजिली फाइंट कर लोगे पता वाली फीला मिलेट न फिर ये 10 प्लस ये 10 फ्लस इप्लस घखने स्टेपर हम और यी आर्म पाईगे अपंभी ती कर क्या फंबर यह रबेंर फ्लस अ कजम ड्योंky आफिससी तेधाये घ्राविए ृंप शचान में अगाल एक झा महीं होने था प्रूंच कहते। अगर बैटाविो शॉन कुछ यृत एवगे लेकिन अगर आज़र बीजा वैस नहीं है तो स्टार ट्रांस्वर्मेशन ट्रांस्वर्मेशन डेल्टा टू स्टार ट्रांस्वर्मेशन, ओके, सबोज कोई डेल्टा सरकीट है अपका इस तरह से, ठीके, नाम देता हूँ, ये, बी, सी, ओके, रजिस्टन्स फॉर एजांपल ये, ये, आर बन, ठीके, आर बन, आर टू, आर टू, आर रजिस्टर रहे हैं, नाम देता हूँ, बीदो, कुछ फर्क निपढेगा, ना इसका एक्वानेट अपको लेना है, डेल्टा, स्टार में, आर टू, नाम देता हूँ, ना ये, नाम देता हूँ, ना ये, रजिस्टर बोनुगा, र, ये, र, ब, और ये, र, सी, टीके, नेम को की बाएगे ऐसाट होता है डेल्टा टुस्तार आप ट्रांस्फोर्मेशन कर रहे हो इसका में यह है कि आपको डेल्टा आर्वन आर्टू रिपाए डेल्टा के भाली कि पता है स्टार के मेंडियों आपको आपको क्या में करना है जी आपको वैशने के लिए आसान में पता है मत्त गवेल्ट में हте जुवा है एक हींट है देखिए, आर ये अगर आपको find करना है, so imagine कीजिए, देखिए, सबोज मैं start इस तरह से कर सकता हूं, डेल्टा दिविश में, right, ठीके, नब आर ये, ये resistance इस तरह से आएगा, right, ये resistance क्या आएगा, इस तरह से आएगा, okay, so उसका formula देखिए किस तरह बन जाएगा R1, R2 का product, R1, R2 divided by R1 plus R2 plus R3, okay, मतलब देखिए, ये R1, R2 से रिलेटेड है, R1, R2 से रिलेटेड है, right, नहीं, R1, R2 से रिलेटेड है, ये वाला R1, R2 से रिलेटेड है, okay, so R1, R2 का product divided by R1 plus R2 plus R3, तिनों की क्या लेना है, आपको sum लेना है, right, same RB भी आपके आप बोलोगे, अगर RB आपने को find करना है, RB, okay, so RB किसे रिलेटेड है, मैं इसको नाम B देता हूँ, और ये C, ये RB देखिए, किसे रिलेटेड है, RB, R2 और R3 से रिलेटेड है, right, RB, R2 और R3 से सिमिलरली, RC आपके इस तरह आएगा, RC बताए, RC किसे रिलेटेड है, R3 और R1 से रिलेटेड है, okay, so उसका फार्मूला बन जाएगा, R1, R3 divided by R1 प्लस R2 प्लस R3, okay, so ये हो गया, उसका स्टार टू, डेल्टा टू स्टार, डेल्टा टू स्टार, डेल्टा टू स्टार जबड़ी आप डेल्टा टू स्टार गोरोगेना, तो इस तरह का स्टार मार्ग बना गया, okay, नो ये R A, तो R A किसे रिलेटेडे, R1, R2, right, नो जिसे रिलेटेडेडे उनका प्रोड़क्ट डिवाइडेड बाई स्टार, डेल्टी प्लस R2, R3 तो दोनोंका find equivalent, equivalent star value, if E for below delta, okay, find equivalent star value for below delta connection, okay, suppose delta connection इस तरह से, okay, इस तरह से delta connection है, ठीक है, ये 3 ohm, suppose 3 ohm और 3 ohm, ठीक है, all value kya है, 33 ohm, और आपको star value find करना है, ठीक है, और क्या है 3-3-0 में आपको star value find करना है सपोज यह है A, B और A, C है और आपको equalize star find करना है, equalize star find करना है मतलब A हो गया star यह 1, 2, 3 यह register दूँगा R, A, R, B और R, C R, A, R, B, R, C आपको क्या करना है find करना है, okay so find कीजिए यह formula आपके पास है, right, R, A, R, B, R, C find कीजिए answer क्या है नहीं बता हिए, R, A किस तरह find करना है आपलो, right जो related resistance है उनका product divided by किनो किसम, related resistance क्या है 3-0, 3-0, right so 3 into 3 divided by 3 plus 3 plus 3, right, answer आजाएगा 9 divided by 9, oh, oh similarly, आप R, B, find कीजिए, right, R, B, same formula, answer आजाएगा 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 1, oh, oh ठीके, formula आपके सामने है, just when you put कीजिए, answer find कीजिए, right तीनो answer आजाएगा, R, A, R, B, R, C के आजाएगा, 1, oh, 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 oh समझे में आए, ठीके, आपको just formula करना है, और answer find करना है, answer आएगा, 1, oh, oh, okay इस numerical से मैं एक conclusion दूँगा, आपको, conclusion important है, ठीके, यह formula आप याद कर लोगे, लेकिन एक conclusion दूँगा, वो बहुत स्यादा important है ना conclusion क्या है, देखे, यह delta connection था, right, delta connection में मैंने all resistance 3 ohm के लिए थे, right, all resistance क्या लिए थे, 3 ohm के लिए थे if all resistance are of equal value, then it is called balance the connection, okay, मतलब यह क्या था, delta balance था, ठीके, balance connection था, अगलज़हने है, हमने formula में value put किये, star equivalent find किये, नो star equivalent के values भी क्या गया, same आ गया, right, मतलब हम लोग बोलेगें, अगर delta balance है, तो star भी क्या है, balance आएगा, right, delta balance है, तो star भी क्या आएगा, बैनेश आएगा, right, delta अगर मतलब all values delta में, तो star में बी बैनेवी थे, same रहेगे, तक आूई फ्रीन के आए आ गा वनुआर्ड़ है तो स्टारक व शक्रीद्यस्था अगा और दिवाइड़ेड़ इन एर से इदर स्टार में इस मही। केई by 3, okay, so conclusion दिखिए, conclusion for delta to star transformation, delta to star transformation, okay, first conclusion क्या है, if delta connection is balanced, if delta connection is balanced, देखो मैं, short short में लिख रहो, आप दिर्फ तर रहे किए, ठीके, if delta connection is balanced, then there is star connection also balanced, if delta connection is balanced, star also balanced, okay, balance का मिनी आपको बता है, मैंने balance means, तिनो की value क्या हो ना, same, तिनो की value क्या है, same, okay, so delta balance रहेगा, तो star भी क्या रहेगा, balance रहेगा, एक, एक conclusion, first conclusion, now second conclusion, if delta is balanced, if delta is balanced, and all resistance values is R, then, okay, मैं इसकी, short form में लिख ताउ, ठीके, खाम का विडियो लंबी जाए, ठीके, if delta is balanced, and R delta equals to R, ठीके, इसका में इनी क्या होगा, delta balance है, और delta के हरेग रिजिस्टन का रिजिस्टन का रिजिस्टन क्या है, then resistance of star connection will be R divided by 3, ठीके, इसकी कूडी के फोम में लिखा मैंने, आपको समझ में आ रहा होगा, ठीके, balance है, और delta का resistance, अगर R होगा, तो star का क्या आएगा, R divided by 3, तो दो कर्कूली जने, balance के लिए balance आएगा, और अगर तिनो balance है, connection balance है, और value है R, तो star की value आएगी, R divided by 3, तो इस अल आएगा, डेल्टा तू स्टार ट्रांस्फोर्मेशन, ना नेक्स्ट रांस्फोर्मेशन है, नेक्स्ट आएगा, स्टार तू डेल्टा, नेक्स्ट ट्रांस्फोर्मेशन, स्टार तू डेल्टा, स्टार तू डेल्टा, ओके, आप नोट कीजिए, ठीके, मैं टैम नहीं दे रहा हूँ, आपको लिकिए आप पाउस करके वीडियो, नोट कर सकते है, राइट आएगा, ठीके, स्टार तू डेल्टा, नो, देखिए आपके पास एक कनेक्शन है, for example, इस तरह से, स्टार, स्टार, स्पोज, मैं नाम दे रहा हूँ, 123 नोड, और ये, स्पोज, आर ये, आर भी, और रस, ठीक, इस तरह से कुछ नेमिंग दिया में, नेमिंग आपको भी हो सकती है, ठीके, और इक्वैरेंट डेल्टा कुछ इस तरह से, इसको नेम दोंगा, R1, R2, R3, आर ये, ठीके, नेमिंग कुछ भी होगी, ठीके, नेमिंग कुछ भी होगी, ठीके, नेमिंग से आपको कुछ लेना, देना के लिए, नो, इस कनेक्शन में दिखिए, आपको star to data find करना है, मतलब star के value आपको पता है, मतलब R, A, R, B, R, C, पता है आपको फेन के करना है R1, R2, R3 आपको find करना है R1, R2, R3 आपको क्या ज़रना है find करना है नव देखिए इस तरह से मैं star मतलब यह ड्रॉख कर सकता हूँ delta जैसे कि मैंने delta इस तरह से draw किया okay star में मैंने delta draw किया okay now R1 देखिए R1 का formula क्या आएगा R1 plus 2 formula बड़ा easy देखिए R1 देखिए R1 देखिए R1 क्या आएगा R A R B से related है R1 से right यह R1 है और R1 से related क्या है R A R B right so क्या पुरूँगा मैं formula R A plus R B देखिए दोनों की sum R A plus R B plus दोनों का product divided by third जो दिमेनी है R C देखिए यह आर वन जो है R1 की से रिड़े आर यह आर भी से रिड़े देखिए आर वन जो कनेक्टे रेजिस्टन्स या फिर आप उसको इस तरह बोल जो आर वन तू बोलो नेमिंग हम लोग इस तरह देखिए आपको इसे लिए समझ आ यह आर वन टू 1 आर टू के बिच में जो कनेक्ट किया है वह आर वन तू रै इसको बोलोंगा मैं R 2 3 और इसको बोलोंगा मैं R 1 3 ठीके नेमिंग इस तरह से दो नेमिंग कुछ भी दे सकते हैं आपको लेकिन इस तरह से दो आर वन टू रै ना आर वन टू का मीदिंग होगा कि 1 और 2 के बिच में जो कनेक्ट के दे रै और उससे रिलेटेज कोन से रेजिस्सन्स है आर ये आर बी रै तो आ जाएगा आर ये प्लस आर बी प्लस वो दोनो दोनों का प्रडुक डिवाइडेड रै ये हो गया फार्मूला आर वन टू कर नो आप बता सकते हो मेलको इसी डी आर वन ध्री आम वन ध्री मतलब ओना और त्री चिपीच में रेजिस्सन्स मतलब आ वन थ्री नो उन 3 से रिलेटेजिस्सन्स क्या है आर ये आर सी तो फार् क्या आएगा, R23, 2R3, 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 2R3 से रिलेटेट क्या है, RBRC, right, so RB plus RC, ये उससे डेडिकेद है, so formula बन जाएगा, दोनों का प्रड़क्त, दोनों की सम, मतलब RB plus RBC, RB plus RBC की सम, और दोनों का प्रड़क्त डिवाइद बाई किसरा, okay, so formula easy है, ठीके, आप easily उसको या formula, right, now, मैं स्किल से, simple numerical बनला दो, देखो, find equivalent delta, ठीके, आपको क्या कहाना है, find equivalent delta values for below star connection, ठीके, suppose आपको star connection given है, right, इस तरह से star connection आपको given है, ठीके, suppose मैं ले रहा हूँ ये values, 2 ohm, 2 ohm, 2 ohm, right, और आपको equivalent delta क्या करना है, find करना है, इस तरह से equivalent delta आपको क्या करना है, find करना है, right, मैं उसको बोलूँगा, ठीके, naming दे दे, naming, suppose है 1, ये 2, और ये 3, right, 1, 2, 3, right, ये आजाएगा, r12, r23, और ये आजाएगा, r13, right, ठीके, similar, नवा, r12 आप find करो के, बताओ मेरे को, r12 क्या आएगा, बताए, r12 क्या आएगा, right, r12 मैं आपको बताए, r12 अगर find करना है, तो क्या करना है, आपको, r a plus r b, right, मतलब रिलेटेट जो रिलेटेट जो रिलेटेट से उनकी सन, प्लस उनका प्रोड़क्ट डिवादेट बाए थर्ड, right, now, r12, r12 से रिलेटेट क्या है, 2 ohm, 2 ohm, right, so, answer क्या आजाएगा, 2 प्लस 2, प्लस ये दोना का प्रोड़क्ट, 2 इंटु 2, डिवादेट बाए थर्ड, 2, right, so, r12 आजाएगा, आपको, 6 ohm, similarly, r13 आप बता सकते हूँ, ठीके, इतने ट्यारेटे, डिवादे, आपके, r13 आप लोग बता सकते हूँ, okay, so, r13 भी आजाएगा, आपका, 6 ohm, r23 भी कितना आजाएगा, बताए, 6 ohm, okay, so, all values आजाएगे, 6 ohm, 6 ohm, 6 ohm, right, इसको, solve कीजिये, फिर से, और वैटीट आपको आजाएगे, 6 ohm, right, now, देखिए, इस problem से, मैं फिर से, आपको, दो conclusion दूँगा, इस problem से, मैं आपको, फिर से, दो conclusion दूँगा, आप समझ गए होगे, फिकन क्या होगे, ठीके, आप समझ गए होगे, conclusion क्या होगे, क्या conclusion होगे, देखिए, star balance है, delta की value भी क्या आ गई, balance आ भी, star balance है, delta भी क्या आ रहा है, आपका, balance आ रहा है, delta भी क्या आ रहा है, balance आ रहा है, right, ठीक है, so if, if star connection is balance, then, then, delta connection also balance, connection is also balance, okay, now, circle conclusion क्या बोलूँगा, मैं, बताए, circle conclusion, देखिए, delta में क्या दारा होगा, आपको, delta में हमने क्या लिया था, delta की value अगर r है, तो star की आएगा, r by 3, now, इस connection में देखिए, star की value अगर r है, तो delta आएगा, 3 times r, ठीक है, star की value r है, तो delta की आएगा, 3 times r आएगा, okay, if star is balance, मतलब star connection is balance, actually, right, now, if star is balance, and, and r star equals to r, okay, star connection is balance, and r star equals to r, then, r delta बता है, कितना आएगा, 3 times r, कितना आएगा, 3 times r, okay, इस numerical से आप observe कर सक्ते हो, okay, अगर ये 2 हो हो हम, ये कितना आए, 2 into 3, 6 हो हो, okay, सो ये हो गई, दो conclusion, right, star to delta, star to delta, star to delta, star to delta, 3 times multiply करना है, delta to star, 3 times divide करना है, star to delta, 3 times multiply, star to delta, 3 times multiply, और delta to star, 3 times divide, कब जब आपको बताता हो, देखिए, इसका ये कैसे करना है, इसका ये कैसे करना है, एक निमेरकर लेंगे, find R, A, B, right, find R, A, B, सुपोजिए, पॉइंट ये है, ये पॉइंट है भी, okay, एक निमेरकर आपको फाइंट करना है, R, A, B, okay, नो ये ब्रीज है, आप इजिली बता सकते हो, कि वो ब्रीज है, और उस ब्रीज का आपको एक्वेरेंट रजिस्टन्स, find kना, right, क्या है, ब्रीज है, और उस खाइंट रजिस्टन्स, आपको क्या करना है, find करना है, right, आप इजिली बता सकते हो, एक ब्रीज है, 여기까지, पैलेंस हे क्या, ब्रीज बैंस है क्या, नहीं है, ब्रीज is not balan भी बैर्श कुम हाँ टेगा सब्सक्राइट टार करने अपको ट्रेयर तारीट में चार्टा आपको डेलेटा ट्रांस्वर्मेशन गिए हो सब्सक्राइट्स कर रहे गिए जी गारेटा बन्राव देर बनार है डेल्टा बन रहा है या नहीं बन रहा है बन रहा है ठीक है उपर वाला भी एक डेल्टा बन रहा है ओके सो आप क्या करो कुई भी एक डेल्टा को स्टार में करो जैसे कि for example, मैं इस तरह करता हूँ, यह जो नीचे का डेल्टा है, मैं इसको star में convert करूँगा, okay, now, इस डेल्टा को मैं star में convert करूँगा, तो मेरा network क्या हो जाएगा, simplified हो जाएगा, okay, so use delta to star transformation, use delta to star transformation, okay, now delta to star transformation, यूज करने की बाद, आपको circuit की सतरह बन जायगा, देखिए, यह हो जाएगा, one o h, यह हो जाएगा four o h, okay, वो यह one o h, हो गया, और यह four o h, टीक है, अब जो नीचे का delta है, उसको आपको क्या करना है, star में convert करना है, यह जो delta है, ऊसको क्या करना है, star में convert करना है, इस तरह जाएगा को स्टार में करने के बाद आपका जो नेटवर को इस तरह बन जाएगा यह पॉइंट हो जाएगा यह और यह पॉइंट हो जाएगा भी ऊके ठीके नौग एक फिलेंट भेलेंट किजिए। नौट इस जो डेलटा था यह बैलेस है या या नहीं यह बैलेस यह बैलेस है रजएगा जंख झाल करें x कि या करें आपकी बैद कि यह तू और रीस्टंस कितने आ जाएंगे तू टू तू आ जाएंगे राइट और रेजिस्नस आ गया किए प्ले तरफ रशति रहें हम लोग पताएं है one of two capital series में geen out of two California series में इतना हो जाएगा थी four or two kiais series में हं इतना हो जाएगा six ठीक है और ये दू पंबिनेशन इसके पैरलों में है त्री हए उनकर तीन हो जाएगा फूर चूर जाएगा six और दोन क्या जाएगा पैर राइट सीब सिरिस में मतलब मैं बता सकता हूं कि मेरा combination कुछ इस तरह से आएगा ओके सर्कुछ इस तरह से बन जाएगा ठीक है, अक्सेब करते हो सर्कुट इस तरह से बन जाएगा ओके, नो सर्कुट इस तरह से बन गया, देखिए ये 2 ohm in series with 3 of 6 का combination फ्री और सिक्स पेनर में हैं और बाद में टू उनके साथ सीरीज में ओके वह आपका अरी ये बह要 से बेलत सु सुना प्लस यह दोने का अंबेसे 2 प्लस 3 प्लस 3डल में आर्ल िव कि प्लस 3डल म defence फूपे ल हा原因 3 और 6 अगर parallel में होगे तो इसके पहले बता है आप calculate भी कर सकते हैं, कितना आजाएगा 2, so answer आजाएगा आपका RAB equals to 4 over, so देखिए, bridge अगर balance है तो इसको हम लोग बीच में किसको remove करेगे, circuit easy हो जाएगा, bridge balance नहीं है, तो क्या करना है, star data यूज़ करना है, star data यूज़ करके circuit simplify करो और answer find करो, okay, ठीक है, so think,